योरप दुनिया के सबसे खुबसूरत जगहों में से एक और यहीं है सिटी मिलान एक फैशन हब यहां के लोग बहुत ही अनोखे हैं वो बस अपनी सोच के हिसाब से जीते हैं और वैसा ही है यहां का मौसम तब बारिश होगी कब धूप निकलेगी यह बस उपर वाला ही जान के लोग शामिल हैं भारत के लोगों में एक खासियत यह है कि वो कहीं भी जाएं किसी भी परिस्थिती में खुद को एड़जस्ट कर लेते हैं डेश में भारतिये भलाई एक दूसरे से अलग रहते हैं लेकिन बाहर वो एक जुट होकर रहना पसंद करते हैं यह कहानी भी एक ऐसे ही भारतिय की है इस व्यक्ति ने यहां जो कंपनी स्थापित की है उसमें 90 प्रतिशत काम करने वाले लोग भारतिये हैं यह हैं एमडी मूर्ती इस कंपनी के के केर टिकर यह सेंड 15 साल पहले यह यहां मिलान में आये इन्हें इंग्लिश नहीं आती है और अपनी भ यह कल पर भरोसा नहीं करते कल के लिए आज को बरवाद नहीं करते ही इस बॉन टूफेन शिवराज कैसे आप शास्त्री जी आनंद है परमानंद है आज मुझे याद किया कहिए क्या बात है अधर में शुभकार्य करना चाहता हूं पताई कैसा शुभकार्य हम अपनी बेटी की शादी करना चाहते हैं उसकी कुंडली दिखानी थी पहले शगुन की थाली लेके आईए उसके बात सारी बात करेंगे स्वारी शास्त्री जी एक मिनिटा नैना यह हमारी बेटी नैना यह नैना है या नैन तारा है सिर्फ नैना शगुन की थाली में फल नहीं होगा तो चलेगा लेकिन पेमेंट के बिना कुछ नहीं दो ना आगे आगे आप सब कारे शुभ होंगे गुरु तो बहुत प्रबल स्थान पर बैठा है आपकी बेटी के आरेंज मैरिज नहीं होगी इसकी लव मैरिज ही होगी एक अच्छी फिल्म की लव स्टोरी की तरह जो जन्मांतर के बंधन में बंदे हो कई जन्मों की जोड़ी होग इश्वर तुमें उनल देगा बेटारी मुझे सिगनल देंगे कर्एट्प एक तुम्हारे प्यार की शुपूद बनेगी हवा दो बार तुमारे फेरे लगाए गी हावा tez हो कर फूलों सही पतों सही और डस्ट सही तुमारे इड़िकी स्लो मोशन में भूमेगी तुम आप लोग भी ना नॉंसेंस अभी जो मैंने भविश्य वाने किया अगर वह जूट टिक ली तो मैं भविश्य पढ़ना छोड़ दूँँगा अंकल अपने बॉस का दिमाख खराब हो गया है क्यों क्या हुआ अपने मिलन सिटी का वो रोड जिसके सारी गाड़िया बहुत तेजी से चलती है बहुत डेंजरस है वो चार मिलेनर्स के साथ मिल करके रोड क्रॉस करने का शर्त लगा रहे हैं सही कहता है वो जब से वो समझदार हुआ है तब से उसे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ पर वो आज तक वैसा ही है शिवा I like your daring character I see भला ही खुद के लिए नहीं हो पर दूसरे के लिए तो हो देखिए दूसरे पर भरोसा नहीं करना चाहिए संडी तूने आकर सब भाउख दिया ना आब वो देख मैं कल को नहीं मानता वैसे इंसान को भी नहीं मानता अब पूछकर क्या करूँगा बाए अच्छी बात है बेटा ये लोग चेक पर साइन करको अब पूछकर क्या करूँगा बाए अब पूछकर क्या करूँगा बाए अब लेट्स गोई हाँ चलिए आज सुभा से क्या क्या हुआ है सुभा मैंने बच्चे को स्कूल चोड़ा फिर वाइफ को ऑफिस चोड़ा उसके बाद पिता जी को हॉस्पिटल चोड़कर और जब यहां के लिए निकला तो ट्राफिक ने दिमाग खराब कर दिया साइसा है तो आज की मानिंग कैसे तो विए प्राक्टिकल अविव जो से सम्थिंग यू शुद मीन जा शाहिए तो तो बच्चे को रहना चाहिए तो तो यह सुद्ध रहना चाहिए तो यह सुद्ध नहीं हो क्या देरे देरे सब पता चल जाएगा गुद मॉर्निंग बवकूफ सर मैंने आपको एक मेल किया था रिगार्डिंग मुझे पालने वाली मा एक्सपार हो गई है जाकर क्या करोगे सर आप जाओगी तो वह जिन्दा हो जाएगी नहीं ना अगर नहीं जाओगे तो वहां का प्रोग्राम नहीं होगा कोई चार लोग कर लेंगे ना यहीं से प् पैदा करने वाली को पालने वाली कह रहे हो, डॉंट बी इमोशनल फूल, गट बैक टू यू वर्क, मॉर्निंग सर, गुड मॉर्निंग, क्या हुआ इसे शिवा, उसकी कोई पालने वाली मर गई है कह रहा है, इंडिया जाने के लिए छुट्टी मांग रहा था, इसलिए मैं कहता हूँ, कि इंडियन्स को अपॉइंट मत कीजिए, यार कम्प्लिटली इमोशनल फूल्स, मैरिज के लिए वन वीक, मर गया तो वन वीक, पूरी तरह से कमजोर होते हैं, और यहां देखिए, हाफ डे मैरिज, हाफ डे क्रिमिशन, और बैक टू वर्ग, सर, अब क्या हुआ? मैंने रेजिक्रिशन लिटर मेल किया है, सर, वाट? आपके निजर में पैदा करने वाले और पालने वाले में कोई डिफरेंस नहीं है, सर, स्पेशली इंडियन्स के लिए ये दोनों एकी हैं, सर, हम इंडियन्स जी रहे हैं, इमोशन्स और संबंध के लिए, संबंध, माइ फॉट, वाट्वर यू कॉल सर, बट मेरे लिए वो ही इंपोर्टन है, तंखा देने वाले और भी बहुत सारी कंपनी पड़ी हैं, लेकिन संबंध कुछ लोगों के साथ ही होता है, कोई चार लोग करें तो वो काम होता है, सर, और अगर हम गए, तो उनका अहसान चुगा सकते हैं, विकाज कल मैं मर जाओं तो चार लोगों को आना चाहिए, सर, आप इंडिया ने फिर भी ये बात समझ नहीं पा रहे हैं, I really pity you, सर, गुड़ पाई, फुलिश फैलो, आप क्या कहते हो, ए परसन एंड इस परसनलिटी, मतलब एक व्यक्ति और उसका व्यक्तित, इन दोनों की पैचान कैसी होगी, जब इंसान जीता है, तो वो अपने हिसाब से जीता है, जब वो मर जाता है, तो उसके पीछे चलने वाले हजारों होते हैं, और ऐसा नहीं है, तो मतलब वो ज़रूर अनात है, गेम ओवर, बॉस, अपने देश में पगार नहीं दिया, तो भी लोग काम करते हैं, या छुट्टी नहीं देने पर लोग काम छोड़ देते हैं, कैसे लोग हैं? वो उसकी मरजी है, उसके लिए हजारों कमपणीज हैं, और हमारे लिए लाखों एंप्लॉईज, आपको किसी चीस्ते परेशाने नहीं होती है, बॉस, क्या परेशान होना है, बोलो ना, अपना दीमाग तो वैसे भी क्रियेटीव है, और उसके सौ फीट की दूरी पे तुम्हें पता चल जाएगा, इस्वट में सि dol देगा भी अवातेज होकर, फूलों सहित, पत्तों सहित और डस्ट सहित, तुमारे इर्द किलिझ स्लो मोशन में घुमेगी, तुम इधर से आओगी वो उदर से आएगा, तुम इधर से आओगी, वो उदर से आएगा, और तुम दोरों के मिलने से ठीक पहले जिच क्या हूँ और एक ज़रूरी बतो अकर होने के बाद गिरने से पहले तुम यह तो गिर गई बॉस शायद बेहोश होगा यह बॉस चलिए बॉस इसे होस्पिटल लेकर चलते हैं कुछ भी हो लेकिन हम तो इंसानी है इसे हॉस्पिटल में भरती कर देते बॉस देखने में तो अपने गाउवाल ही लगती है अजया सेंटिमेंट पागल हो गया चुप चप चलो नहीं नहीं बॉस आई लव यह भी तो बोला इसने इसे मैं ठीक से जानता तक नहीं हूँ और यह मुझे आई लव भी बोले तो मैं इस पर यकिन कर लो बॉस इसने आई लव भी आपको नहीं मुझे बोला है अरे यार ठीक ठीक है चलो ले लो तिंटक टक टक टिंटक आई एसे घूंद क्यो रहा है खाना हजम नहीं वा कि असने जो वोला है मैं उसे हजम नहीं कर पा रहा हूँ बॉस ओ गॉर्ट पार रहा हूं अपने इंडियन गट फोरन से भी पावरफुल है बॉस मैंने वहां मांगा था दे यहां दिया इसकी एस्या खाइं आप टक टक हुं तप टक टक है आम ने ना आ आप आम सेंडी ही स्मय बॉस शिव कर ने पर बेंटी कुछ नहीं मां तोड़ा चक्कर गया था इन्हों नहीं मुझे अप्टल में आद्मिट किया ओ थैंक यू सो मज़त आ यूंगा था आ लेकिन मैं आऊँगा, डॉन्ट बरी, बाए नेना. यूनो, उन्हें कल पर भरोसा ही नहीं है. उसमें स्पेशालिटी क्या है? हम कल की बारे में सोच सोच कर, आज का दिन भी स्पॉयल कर देते हैं. ओ, ओ, ये तो हम जानते ही नहीं. जानती तो है, पर हॉस्पार समझ गई. अब तो तू नहीं रही, उसकी हो गई है. So, you wanna see him and meet him, huh? Exactly. But how? उसने तुम्हें हॉस्पिटल में एड्मिट करती हुए, फोन नबर और एड्रेस दिया होगा. Good idea. Please, तू मेरी help करेगी. आज मुझे कंपनी में इंटर्व्य के लिए जाना है. I can't miss that. So, if you don't mind, तू हाँ जाएगी. Okay. Oh, no problem. See you. Bye. Bye. Excuse me. Yes, please. Yesterday, we admitted a patient called Naina. Can I get her details, please? Naina? She's enquiring the same. Uh, आप? Yes. Here. Naina को जिसने एड्मिट किया, वह मैं. She's in love with you. Yes, it's me. मैंनो तो expect किया था, लेकिन उसने express कर दिया. मुझे तो डाउट हो रहा है. मुझे भी डाउट था. But, हाट ओपन होता है, तू हाँ क्लोज हो जाती है. पर मुझे तो असर भिला हो लग रहा है. क्या बढ़री, आपकी तारीफ? नेना से फ्रेंड हर्शा. डॉंट फिल बड़, आपको भी कोई मामूली आदमी मिली जाएगा, मुझे भी काला. आपका कॉंटेक नमबर मिल चाहे तो मैं चली जाहूँ. इस सफोकेटिंग. तेक में कार्ट. अपने फ्रेंड से बोलिये, वह जब भी चाहे भी मुझे दिस्टर्ब कर सकती है. I'm already disturbed. Gosh. Excuse me. What? I miss her a lot. Nonsense. Congrats. Sure, sir. Do one thing. Come after some time and collect the paper from our MD. Thank you so much, sir. Hey, Harsha. Any information? How bad taste is your name? वो कौन से एंगल से तुझे पसंद आया? कलर नहीं, फिगर नहीं, कारेक्टर भी नहीं है. किससे मिलकर आई है तो? तू जिससे प्यार करती है उस मॉडल को. ये बात उसने खुद बताई. Impossible. Somewhere something is wrong. क्या? Hello? Hello, Nana. Where are you lost? Hey, Harsha. What a surprise. He's here. मेरे बिलकुल सामने. अभी अभी यहाँ था. इतने जल्दी वहाँ बोच गया. हाँ, अफकॉर्स, रंग थोड़ा पक्का है. बच स्टाइल, आटिट्यूड, इस थाट्स. मैं इसे डून रहा हूँ और यहाँ थोड़ते वे यहाँ यहाँ तक आगई. अब और यहाँ तक इसाओ, अगॉर्स, आग्योड, यहाँ एअ, तक में भाइब। मैंने ड्रहरर, दिए दोल्दी खाना. में दोल्मादें, और मैंदें बेमें, घर्षा मैं हैं.. newly appointed papers here please go through not needed all the best thank you sir excuse me in this company love emotions feelings sentiments attraction जैसी चीज़ों के लिए कुई जगे नहीं है sure sir I know my limitations better be in it thank you congrats better thank you sir तो मैं यहां नहीं रहूंगा anyway साथी हो जाएक किने दिंवरा देश नहीं द्रूरूरा ज़ो कितने दिन भाकी है सिर्फ आर्ट दिन बुल्टि यहां इनी तक जिन्दा रोगा देखो जब मुझगो अप Let's यह क्याओ शिव कि अच्छ सीव sentido विक शोरी में तो एपी म भॉष už left वप दो भी मैं क्यकर सुब साहअ जो कमा यह भी तो जो इसटेकर आप अरे कल तक तो आप ठीक थी, आज क्या हो गया? सुनो, कल की बात की आज कोई वैल्यू नहीं, नए दिन की नहीं शुरुवात, आज का दन कल नहीं होगा, एंट फैक, कल रहेगा या नहीं, वो भी नहीं पता अरे, आप सुनली मेरे बॉस की तरह की बात कर रही है, एक्जाक्ली, हम जिससे पसंद करते हैं, उससे हमें इस्पायर होना चाहिए, हैसा है तो मेरे से, एक्स्पायर हो गया, शिट, माय आपको एक सच बताओ, जिस तरह से तुम मुझे नहीं मिले ना, उसी तरह मेरा बॉस और यहां तरह मेरा भी तुम्हें नहीं मिलेगा, अरे जो कल पर विश्वास नहीं करता वो तुम्हारे प्यार को कैसे माने गाए उमकी यह सोच कब से है कम से कम, बीस पचीज साल तो ही गए होंगे, तब से तो कल आही रहा है ना, आ, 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 हीट कल्स किल्ट क्ल की डेट का जो चेक है उस पर आज साइन करना है कल आप रहेंगे क्या, आ, आइमीन कल को आप नहीं मानते ना, गल में नहीं हो तो पेयमेंट की भी क्या जरुरत है आपके भरोसे पर इस कंपनी के भरोसे पर बहुत लोग जी रहे हैं अगर कल आप यह नहीं रहे तो गुड नेना तुम ही मेरी तरह सोचती हो अचानक ही अगर आज में मर गया तो उसे फोर्जरी समझ कर चेक स्टॉप कर दिया तो कोई फोर्जरी कैसे कर सकता है वो भी आप मरने के बाद यह जो खोड़िए इंप्रिसिव थैंक यू अजय अचे है अचे है अचे है अचे है अचे हैं यह जादी और मैं जिन्दा हूं आप ने फोन रिसीव किया है मतलब आप भी जिन्दा हैं सर अपने कहा था ना क्या आप जरूर रहेंगे प्लीज आएगा सर है गुडवन अर य यह बॉस आगए हलो वेलकम बॉस थैंक यू एक्स्क्यूस मी एवरिवन थैंक्स तो वन और और फॉर प्रिजन्स आज मेरे बेटे की शादी है मैंने अपनी जिम्मधारी निभाई है मेरी तरफ से इन दोनों को बस एक ही रिक्वेस्ट है अपनी रिक्वेस्ट है अपनी लुष मैं पोता पोती के साथ यह जीना चाहता हूं यह इन वन है वंक्ति आप एक्स तो अबाट थैंक्यूस के लिए यह सर भी खूंगारी तुम्हारी फ्रस्ट नाइट कब है क्या तब तक तुन जिंदा रहोगी अरे व्लोग इसे क्यू टेख रहे तुम्हारी अश्या यह सब में क्यों बोल रहा हूं पता है क्या वाग लगाने की बारे में अब अब होंगे इसकी क्या गैरिंटी क्यों वो मर्द नहीं है क्या आज किस हैक्टेक शडियूल में प्यार से रहना मुम्किन है क्या इंपॉसिबल डेली कल-कल करते पोस्ट पॉंड करते हैं कल आएगा क्या नॉट अट आल वहां तक तो नेक्स जंद्रेशन स्टॉप दुआ भी छोड़ दिया इस स्पेशल ओकेजन में मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा क्योंकि ऐसा है के मुझे किसी पर भी भरोसा नहीं है स्पेशली कल के दिन पर मुझे लगाता मैं अकला ही ऐसा सोचता हूं बड रीसेंटली मेरे ही जैसी सोचने वाली मेरे ही कंपणी में जॉइन हुई है अगर तुम्हें मेरी कंपनी चाहिए तो कल से इसकी कंपनी छोड़े तो इसकी की बड़ी मेरी बात सुनो रहा है सकाव याँ दॉसली अपनी बारे में खुद को ही पता नहीं होता जब दूसरा कोई बता तो ही अपनी वैल्यू पता किलती है एस बेडार्या तो ही प्रषो क्या अपनी चले श़ाइब क्या नैना तुम कभी एंछि आई हो सर्ट से तुम टेक्सी में जाओ मैं नेना को ड्रॉप करके आता हूं टेक्सी आप इतने प्रैक्टिकल हैं मुझे पता नहीं था बॉस सॉरी सांडी इट्स ओके ए सॉरी वो क्या अगर आप बुरा ना मानी तो किया आए आपके फ्रेंड्स ड्रेलेक्टिव्स या कोई नहीं है प्रेंड्स हैं लेकिन कोई भी फ्रेंड क्लोज नहीं है जो भी क्लोज है वो स्पेशल नहीं है रेलेटिव्स आप कल को क्यों नहीं मानते सार्व शल्वी गो फॉर वॉर वॉक मैं जब चार साल का था तब मेरा दिमाग भी सही नहीं था पापा कहा ये मैं मां से बार बार पूछता था तो वो कहती थी के कल आएंगे पका आएंगे शोर आएंगे ऐसा ही बोलते थी बड़ा होने के बाद इतने साल होने के बाद भी मेरे पिता जी आए ही नहीं क्योंकि वो कल कभी आया ही नहीं मैंने उसे दिन डिसाइड कर लिया कि जो कल मेरे पापा को वापस नहीं लाया वो मेरे लाइफ में क्यों चाहिए नहीं चाहिए So I left it एक तो कल बड़े लोगों के मूँ से भी ये जूट निकल सकता है इसलिए मैं हर दिन को अपना पहला दिन मानता हूँ लास्ट हो जाए So I क्या हूआ चलो क्या बात है इमोशनल हो गई लाइफ में इस सब चलता रहता है आप तो तेक इसलिए आपने बहुत मेली है आपने बहुत मेली है मेरी फीलिंग्स को दूसरे के साथ शेयर कर रहा हूँ I want to drink don't stop me thank you so much sir my pleasure good night good night haa nena haa I think I am in love with you what I love you hi good morning sir my what's good about today आपकी बाते है मेरी बाते है मेरी बाते है मेरी बाते सुनकर सब लोग मुझे पागल और मेंटल बोलते है सिर्फ तुम्हें ही खुशी होती है आपके मुझे लव यू सुनकर खुशी ही होगी ना कम अगेन लव यू कहा मैंने हाँ कल रात को शडब ने ना हो सकता है मैंने कन नशे में बोल दिया हो पीकर इंसान सची बोलता है और जब होश में नहीं रहता है तब मन की बात बाहर आ जाती है ओ ऐसा क्या अब मैं होश में हूँ दिल खोल कर कहता हूँ I don't love you जब मैंने आपको पहली बार देखा था तभी I love you कह दिया था आपकी कामपनी में मुझे चौप मिला यह मेरा लग था इन फैक्ट आपकी I love you कहने के बाद मैं अपने आपको भूल गई थी अब कैसे याद आ गया अफकोर्स आपको भी याद आ जाए मैं कोच ऐसा करूंगी युमिन्टू से मेरे मूँ से लव यु बुलवाऊंगी और वो भी आज ही मेरे इसाब से दिन खत्म होगा ठीक बारा बज़े अब बचे हैं मॉनिंग इलेवन अक्लॉक ठीक तेरा घंटे बचे हैं ताटसना मेरे ले उतना ही काफी है क्या आज की रात आप डिनर के लिए फ्री हैं क्या कोई बात नहीं आज सोचिया टेक दिसिस्माइ किफ्ट सांधी यस ओ नैना हाई तुमारा बस पागल है क्या हो हमारे लिए तुमें इन्टल है सॉरी मेरी एक हेल्प करोगे तुम क्या है मेरे पास एक प्लान है समझ में आगया ना ओके ओके क्या चलड़ा है बस आई लव यू बुलवाई की बूली है वो भी मेरे मूँसे लव वो भी तेरा घंटो में करें अबुआ इस तरह के बैचशए चैलेंज करके मुझा बहुत दिन होग कि अच्छा लेट सेट पेचए का पीछी का विट में आश्यरा ताए का दाए का आशा वहलो सो मैं नैना क्या बाते नैना चेलइज करके कही गुल हो गई क्या प्रबेश हो रही थी बोलना तो मुझे आ न पर बुलवाना तो मुझे आ न उफिस में हो उफिस नहीं सर आखिर यह प्यार का मामला है उसके हिसाब से टेर्श आमबियन्स इस्कूज में, यह और श्रोग यह यह का है बॉस बेरे लिए इतना सारा जितना खा सकता है खाले बाकी फैंक दे और आपके लिए जब मुझे भूक लगी कि तब मिखा लूँगा उखाले नेना आईये यह यह नहीं में देखिया तो ठीक है नौल दे बेस्ट संबशिये पूल किता ही घंचना सबच्कू एक कर वलुड कम उसी kaa होगा हाद में अब सबच्छा कर我 क्या भsemble सिकू नेना सबस्क्स आए म मुझे मुझे आम सब देखिए मॅ disp cierto Sir, if you don't mind, will you come to Pekaso Bridge? I'll come. I don't want to lose. What's going on? Let's go, Pekaso Bridge. Okay. What's going on, boss? His phone is coming. Some girls say something, they say something, they say something, they don't trust them, boss. Who's the phone, boss? I know the number. Hello? Where are you, boss? I'm getting a bit frustrated. I'll play a little more. No, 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 no. This is like a real person to make a pig. I'm not seeing this. I'll stop here. Don't worry, we'll end it soon. Okay, bye, bye. It's too much. I'll play a game with you. Let's play. But you'll win. Yes, that's right. But he didn't come. But he didn't come to the youth. That means he's been killed. No, no. That's what I have to say about him. I'll tell you about him. I'll tell you about him. I'm not feeling that he's been killed. I'm not feeling that he's been killed. वाट यो थिंक आफ यो सेल्फ क्या हुआ सर मेरे मुंसे आई लो भी निकल वाओगी ऐसा मुझसे चैलेंज करके तुम इस तरह अपने घर में आराम से बैठी हो फेस नहीं कर सकती तो चैलेंज क्यों करती हो मैं जीतूंगी ये भरोसा था घर में बैठ कर जीतूगी वो ये ओपन हाट वाइट शेट तुम जैसे कितने भी प्रिंसेस आकर उसमें कुछ भी लिखने दो उसको इरेस करने की वेल पावर है मेरे पास जीत नहीं पाओगी तो हार माननी पड़ेगी तो ये सब छोड़कर मोबाल स्विच आफ करने का मतलब किया है वो बैटरी डाउन हो अब दूसरे नंबर से ट्राइ किया था यह अपने रसीव नहीं किया वो तुम्हारा नंबर था यह मुझे के से पता चलेगा बार बार कॉल आ रहा है तो रसीव तो करना चाहिए ना सब लोग आ डून टेक अन्नन कॉल्स फगेट अभी मैं जीता हूं या हारा हूं यह मु मैं म थसका सब्लेबरेत Geral माँ आज या हम्या चाहते हूं प्लिज अम था इस अज ही इल्ड करते अडुले। मैं आतल यह दून ऊ՛्च काल को नहीं मानते तो इस रून अज ही सवारा बद्ट करते हैं.. ? मैं दूसरी चाहते। में दूरूरा आउं! कमान प्तार्या भी रट्टे थूय। प्तार्या भी रट्टे थूय। प्तार्यान व्तार्याद देन्यान वह रॉज़ वह को वह दो आषगे वह दो? ओ इस तरफ धग्यो झाल झाल ये तुम ये बहुत बड़े आदमी थें सिर्फ हमारे लिए ही नहीं हम जैसे करोडों लोगों के लिए ये कैसे आदमी थें और इनका व्यक्तित तो कैसा था ये तुम जैसे लोग क्या जाने इनके बारे में जानने के लिए योगिता होनी चाहिए पापा मेरे पापा की फोटो यहां रहने वाले एक इंडियन के पास देखी उनका और मेरे पापा का संबंद क्या है ये बात मैं तुम्हें बहुत साल पहले ही बता देना चाहता था लेकिन तुम्हारी सोच हमेशा यही रही कि तुम ही सही सोचते हो 40 साल पुरानी बात जो आज तक मेरे दिल में दफन थी आज उसे सामने लाँगा और ये सिर्फ एक बात नहीं है बेटा ये एक इतिहास है तुम कल में विश्वास नहीं करते लेकिन तुम्हारे पिदाजी कल पर भरोसा करते थे और वो जीते भी थे कल पर तुम्हें किसी संबंद से कोई मतलब नहीं है लेकिन तुम्हारे पिदाजी उनके लिए संबंद के बिना कोई जिंदगी होई नहीं सकती थी जय जवान जय किसान का नारा लगाया गया था फौजियों के लिए, किसानों के लिए और उनका सही अनुसरन किया तुम्हारे पिताजी ने आज पौधा लगाये जाए तो कल वही पौधा पेड़ बनकर लोगों को छाओ देगा उन्हें फल देगा ऐसी बड़ी सोच रखने वाले थे तुम्हारे महान पिताजी सच कहा जाए तो वो एक कल्प विक्ष थे किसान क्या होता है उसे कैसे रहना चाहिए उसकी जिम्मेदारिया क्या क्या है ये कल के जमानी की जन्ता को बताने वाले महान देवता स्वरूप पुरुष थे अपने बलबूते पर लड़कर उन किसानों की जमीन उन्होंने वापस दिलवाई जिन किसानों ने यास खो दी थी कि उनकी जमीन उन्हें कभी मिलेगी किसानों के सच्चे सेवक थे वो इस धर्ती के सच्चे सपूत कल ये नहीं रहेंगे तो हमारा क्या होगा उन सब को अपने कल की चिंता सता दी थी और मैं तुम्हारे भविश्य के लिए चिंतित था तुम्हारा कल बनाने के लिए मैं तुम्हें वहाँ से यहां लेकर आया हूँ आप वही रहकर लड़ सकते थे ना? सेना पती और दिवान कभी राजा नहीं बन सकते शिवा उसके लिए योगिता चाहिए ये योगिता खून में होती है रगों में दौड़ती है ये योगिता तुम्हें अपने पिता को नहीं देगा तुम्हें इस बात की परिशानी है और इसलिए तुम्हें कल्प पर भरोसा भी नहीं है मगर हमें इस बात की फिक्र सताती थी कि उनके बाद कोई भविश्य नहीं रही है आज सारा सच तुम्हें बताने के बाद मुझे बहुत सुकून मिल रहा है ये लो इस किताब में उनके उद्देश उनकी सोच और उनके अदर्श सब लिखे हुए हाँ कोई तो होना चाहिए जो इस पुस्तक को पढ़े इसे समझ सके मुझे उमीद है इस किताब को पढ़कर तुम अपने पिता को समझ सकोगे उन्हें जान सकोगे को अब अब अंकल को मैं पापा के गाँ में जाने का फैसला कर चुका हम क्यों मैंने किताब पढ़ी बताने की कॉलिटी तो मेरे अंदर नहीं है और नहीं वो किताब की परस्नालिटी मेरे अंदर है अट लीस्ट मिलने के लिए कब जा रहे हैं बहुत चल्दी अरेज़्मेंट कर दीजिए सैंडी यह यह कहा है बॉस यहमारा बेटिंग में जिता हुआ पैसा है वापस कर दो लेकिन बॉस वो हमने जिता है विनिग प्रॉपर्टी इस लाइफ विनिग हार्ट इस लाइफ गिव देम बैक बॉस वापस कर दो हलो है नेना आपने मुझे कॉल किया है आपके मुझे करने के लिए रात को किया था ना सर आइनो वो मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ कब कहां बताये ना रिलाक्स रिलाक्स देखो आज तुम्हारा बर्दे है सेलिबरेट करो इस फाइन टुमारो सर कल ओके है ना आपके मुझे कल निकला तुम्हें बिलिब करना होगा कल जरूर है तुम्हें बिलिब करना होगा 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 कम ओन यार, हिस प्लेइंग विध यू, जस्ट फगेट हिम, पटा सीरूसली मिस हिम, पहले उसका फोटो डिलीट कर दे, यह, मिस्टर बीं से प्यार करती है, सोचा था, लेकिन यह मिस्टर पॉफेक्ट कौन है, यही है मेरा लाग, सच में, हाँ, पर क्यों, विच विच साहिर, यह जो आपके आखों के सामने, चितनी भी जमीन दिख रही है, ना, यह सब हमारे गाउं की है, आपको जितनी जमीन चाहिए, उसको दिल्वाना मेरी जिम्मेदारी है, अरे बापरे, मैं हाथ जोडता हूं, यह भाचा मैं समझ नहीं पा रहा हूं, अरे कोई प्राब्लम नहीं होगी, गुरूजी, मैं हूँ नहीं यहाँ पे, क्या साहब क्या चल रहा हैं यहाँ, सरकार ने यहाँ फैक्टरी बनाने के लिए पर्मीशन दी है, इसलिए बड़े साहब यहाँ जगे देखने के लिए आए हैं, चुप चाप इन से अपना अपना पैसा ले लो, और दूसरी जगे जाकर जिन्दगी विताओ, हमारा है, यह जगे हमारी है, इस जमीन को छोड़कर हम कहीं नहीं जाएंगे, अले, सुनो, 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 जाप देखो पर मुल्टा सीधा बखते रहते हो, हम इस मिट्टी के बच्चे हैं, यह मिट्टी हमारी जान है, कहकर मरते रहते हो, पर क्या फाइदा इसका, तुम हमेशा की सरकार समय पर बीज नहीं देती है, यह नहीं मिलता है, वो नहीं मिलता है, किसानों को गुमराह मत कीजिए, आप जैसे लोग और आधनेता हमेशा किसानों को गमजोर नजर से देखते हैं, दारू पीकर मरने वालों को आप मुआफ़ा देते हैं, लेकिन एक किसान मरे तो उसे भीकारी की तरह नजर अंदास कर देते हैं रंगा भाई यह सब इन लोगों को समझ में नहीं आएगा 40 साल पहले सरकार ने तुम लोगों को यह जमीन खेती करने के लिए पट्टे पर दी थी इस बात को तो मानते हो ना तुम लोग तो फिर बात यह है कि अब सरका नहीं और फांसी लगा के मर जाते हो इनको भगवान ने भेजा है गाउं के भली के लिए चुप चाप इनसे पैसा ले लो मेरा करजा चुका और यहां से पहाडी के पास जाके अपना घर बना और जिन्दगी शुरू करो और नहीं माने तो कि यह आया है काफी कुछ पढ़ लिख लड़ने के लिए आया है कि खाने के लिए कुछ है नहीं लड़ेगा यह चुप चाप चला जाए यहां से वर्नाप यह तम की नहीं दे रहा हुं बेटा सरकार ने इस जगह पर फैक्ट्री बनाने के लिए पर्मीशन दी है वह ही छोड़ेंगे ऐसा है तो पहले अपनी जानी छोड़ दो साहब दिखा दीजिए अपनी ताकत क्या है यह सब यह हो क्या रहा है जेखो ना बेटा 40 साल पहले देवता जैसे एक आदमी ने सरकार से कहकर यह जमीन हमें देलवाई और यह लोग अभी से हमसे चीनने आए हैं यह कोई जज है क्या देखो यह सब ठीक नहीं कर रहे हो कोई ऐसी जगह नहीं जाओ शिवा नहीं इस दमीन को शमशन बनाना चाहते हो या मंदिर यह तुम डिसाइट करो खुद बरखुद पता चल जाएगा कि हम यह क्यों आए हैं चुप चाप यहां से निकल जाओ यह शहर नहीं गाओ है शहर के लोग जो खाते हैं वो गाओं के उगाये चावल हैं यह को ने जो इतना डालॉग मार रहा है यार है इसे उठा के फिको यहां से कर सकटा रहां से कर दो कर दो कर दो है ! you can make us out from here but you cannot escape from the law and the government का एप इस मिट्टी को चाहते हो। यह गलत नहीं है जिस दिन मिट्टी आपको चाहने लगे उस दिन कोई जिन्दा नहीं पचेगा है ! चला जा ! चला जा यहां से ! मैं जाने के लिए नहीं आया हूं रहने आया हूं इंतिजार करना है, मैं करूँगा, बचाने आया हूँ, मैं बचाओंगा, जरूर बचाओंगा अपने अन्न दाताओं को, किसानों को. ठेंक यू. कौन हो बेटा तुम? शिम हूँ ददा, शहर से आया हूँ, इस गाओं के बर में मैंने सुना था, दो दिन रहने के लिए आया हूँ. पढ़े लिखे दिखते हो, तुमने गोडा से जगडा कर लिया है, वो इंसान वाक्षस के समान है. पहले भगाएंगे, अगर नहीं जमा, तो शिकार करेंगे. आप क्यों गाओंवालों से जगडा मोल ले रहे हैं, मेरी बात मालों चले जाओ. कहां जाओं? जहां से आयो, वहां. भगवान आने के लिए एक रास्ता देते हैं, जाने के लिए सौ रास्ते बताएंगे. इसके बीच में चार लोगों का भला कर पाऊं, तो वहीं मेरा नसीब है. जवान हो तो पत्थर तोड़ने की हिम्मत रखते हो, क्यों हमारी मुसीबत अपने सर पर ले रहे हो? आप इस तरह मुसीबत में कितने दिन रहोगे, चाचा? मरने तक. इसमें से बाहर नहीं निकलना चाहते हैं, आप लोग चाहते हैं, सुनने में अच्छा भी लग रहा है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि अब वो बातें फिर से कोई दो रहा पाएगा. दादा, दादा, वो कुछ दिनिया रहना चाहते हैं, उनको रहने भी जिना. आप किसके बेटे हो कम सकम ये तो बता देते हैं इनको? तो क्या होता? सब के घर में जगा मिल जाती, प्यार मिलता, सम्मान मिलता. लेकिन उन बेचारों की जो प्रॉब्लम हैं, वो हमें कभी नहीं बताते हैं. इससे हमें क्या प्रॉब्लम होगी? हम यहाँ पर क्यों आए हैं? गूमने के लिए? या आराम के लिए? इन लोगों के साथ मिलकर, इन सब की मुसीबत जानकर, इनकी मदद करने के लिए आए हैं. ठैंक सर, आप यहाँ आए, हमारा सपोर्ट किया. इस ओके, आप लोग… मैं सागर हूं सर, इस गाहों का भाला हो जाए, बस मैं यह ही चाहता हूं सर, लेकिन मैं इस लड़ाई में अकेला हूं सर, लेकिन आपको देखकर एक एनरजी मिल रही है सर, ऐसा कुछ नहीं, यहाँ रहने के लिए कोई जगे मिल सकती है, थ्री बेडरूम होगा तो भी चल बॉस, क्या हुआ, वहाँ देखो, मेरे पापा कब आएंगे यह में इंतजार करता था, लेकिन मैं यह नहीं जानता था कि वो लोगों की मदद कर रहे हैं, तो बता वो कैसे आप आते, सर, क्या हुआ, चलिए न, हाँ, मैं बजार से सब्ची लेके आता हूं, सर, अंदर दादा, दादा, सर, एक मुट मैं भी आया है, मौस दादा ये हमारे महमान है कुछ दिन यहाँ पर रहना चाहते हैं नमस्ते बेठा यहाँ कोई भी रह सकता है यह घर उसी के लिए बना है इन्होंने ही यह घर बनवाया है किसी को भी भूखा नहीं रहना चाहिए सरकार तो अभी यह बात कह रही है लेकिन हमारे साहब कबसे यह बात कह रहे थे पसीना बहाने वाले मजदूर सूखे से ग्रसिद किसान और भूखे लोगों के लिए यह देवाला है यहाँ जो कोई भी आता है उसे भरपेट खाना मिलता है और ये देवाला साहब के जमाने से ही चला रहा है अगर साहब का देवाला ना होता तो खाना तो छोड़ो पीने के लिए पानी भी नहीं मिलता लोगों को साहब का एक बेटा है पर कहा है, कैसा है, कुछ भी नहीं पता बस हर महीने पैसे भेजते रहते हैं हाँ, ये जो चेक है न, इसके बाद इतने सालों में मैंने आपसे नहीं पूछा, तो अब क्या जानना भगवान करे वो जहां भी हो, ठीक हो हमारे साहब का ही, ये सब कुछ किया धरा है उन्हीं की दया से सब कुछ चल रहा है चलने दो, चलने दो बॉस मेरे लिए इतना सा रख जितना खा सकता है उतना खा ले, बाकी पहेंक दे न जितना सकता है एफ अपार गया अरिकम्म तूट गई पाजी निकम्मे नादायक तुने आज तक एक बार में मुझे नीजे गिर्ने से पहले उठाया ग्या तुझे इस बात की बगार देता हूं जदे पेरी सारी दौलत नर्माद होगी तुझे बगार देते देते किसमत देख अगर मेरे माबाप ने सिर्फ आधा घंटे का एक्स्टेंशन ले लिया होता तो मैं कम से कम आधा फुट लंबा और होता पर नहीं उन्हें तो जल्दी थी वरना इस तरह की गाड़ी चला ले मुझे कोई दिक्कर नहीं आया करती अरे सुन इतरा इतरा गाड़ी और जो लोग यहां पर ने आये हैं उन लोग को कौन बताएगा मारत्यार वनि भुलाई से भार स्नेक साथू है स्नेक साथू घल्दी बहर नी बरना पर तेरी तो अरे तु घुर ए तू मुझे जानता रही है कौन हर तू मुझे नहीं जानता ए मचार सर से लेके छाती तक बालों के गुच्छे जैसा तू एक शेर से पंगा ले रहा है इस शेर को गुस्सा आ गया ना तो जहर से भरी इस उंगली से बचनी पाएगा बहुत मुश्किल बचना यह ऐसी हरकत क्यों कर रहा है अगर पूछ रहा है तो इस से पूछ वह मेरी बतारीक कर के बता एक मोटे दुरा जल बताई से की कम बठाई है यह मेरा भाइन बचला है न पागल यह साख्शा अतमों है इस पूरे गाओं के लिए इसमें क्या क्या किया तुझे पता है दो मैंने पहले एक सांप इस गाओं में आकर, यहां की मुर्गी ओं बक्रियों औ तब मेरे भाई ने जंगल में जाकर उस साब को सोते हुए से उठाकर उसे खुद से लड़ने के लिए ललकार दिया वो मेरे भाई के पास आया मेरा भाई कम नहीं है दिन भर उससे फाइटिंग की जो है ना उसे मारने ही वाला कि उससाब ने मेरे भाई को खा लिया एक हफ्ते तक वो साब गाउं में नहीं आया पेड़ पे लटक कर वो मुझे हसम कर रहा था तुझे भी ऐसी लटक नहीं तो बोल दे वाटस आपनंग हिर्क यहीं इतना कि यह कौन है रही हो में और में कौन हूँ यह नहीं कौन हूँ यह नहीं क्यूर। सांप पकड़ने वाले लखे थे भी मैं ये कन्फरम करना चाहता था गे इस गाओं के पड़े साहब का दामाध हूं मैं चलिया तो इस गाओं में आया, फोकट में खाना खाया, पानी पिया, चुप चप सो गया और फिर अशके बोरी की सोतरा अगर ऐसा करेगा तो ठीक रहेगा, चल निकल ले यहां से, नहीं गया तो, कोछ चलागी होगा फिर, क्या कर लेगा, क्या करूँगा, मैं वापस चला जाओंगा, अपने जीजा को ले के आओंगा, तब तू क्या कर लेगा, पहले ही मेरे बॉस तुमारे जीजा को सबक सिखा आँ खुए हैं, तु जयादा बोलेगा तो तुझे भी सबक सिखाएगा, चल भागे यहां से, मारेगा, तु मारते तु चुछ कर दिखा मुझे, तुरे तो छुल यहां क्यो साथ निचलेगा, तु आँ टाच कर दिखा तुरे दिखा आँ, आँ, तु परेगे, नमस्ते दिल्ली जाने से पहले मैंने कहा तहां इनका काम हो जाना चाहिए, अभी तक हुआ क्यों नहीं? उन लोगों को कितना समझाया लेकिन वो समझते ही नहीं है। कह रहा है अपनी जान दे देंगे लेकिन जमीन कभी नहीं छोड़ेंगे। उन लोगों को सबक सिखाने के लिए अपने लोगों को भेजा था मैंने। मगर... मगर? मगर क्या हुआ? इतने में एक आदमी आया, उसने हमारे लोगों को मारा और मुझे वार्निंग दे कर भेजा है वहाँ से। देख, चाहे जो भी कर, उसका सर काट या उसके पैर पकड़, मैं नहीं जानता, वो जमीनी से किसी भी तरह मिलने चाहिए। उस जमीन को छोड़ कर, अपनी जगह में से जो जमीन मांगेगा, मैं दस मिनट में इनके नम रइस्टर कर दूँगा। नो, मुझे वो ही जगह चाहिए, यह हर्ट माइगो। क्या आप भी वही जगह चाहिए, वही जगह चाहिए कि जिद लेकर बैठे हुए है, और उपर से इगो, दूसरी जमीन से आपको क्या परहे जाए। इस ड्राइलेंड, क्लास फैक्टरी बनाने के लिए अच्छी जगह है, पर यह बात लोग नहीं जानते। क्यों, तुमसे ओग आया नहीं, या मैं खुद ही उनसे बात करूँ। उसके लिए आप क्यों जाएंगे साब, मैं ही उन लोगों को लेकर यहां आता हूँ, यह कॉमसा बड़ा काम है। अधिया है, सागर, हलो सर, क्या कर रहे हो। अपने गाउं को कैसे बचाओं बस यही सोच रहा हूँ, सर, वो गौड़ा इसी गाउं का है ना, हाँ सर, इसी गाउं का है, तो फिर प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम वो नहीं है, चंता की कमजूरी की वज़ा से वो इतना ओ सर, खेती पर ही गाउं जीता है, और सिफ गाउं ही क्यों, ये राज ये, ये देश, खेती पर ही निर्भर है, अनाज पैदा करने वाले किसानों के पास कुछ भी नहीं है, सर, किसानों पर कर्जा है, वो चुका नहीं पाते हैं, तो आद्भत्या कर लेते हैं, सोचिए सर, ह अपका रेट तो ज्यादा ही है ना उसकी भी वज़े है सर जो भी फसल अधिक होती है और प्रॉफिट ज्यादा होता है तो सब वही फसल उगाते हैं और इस वज़े से स्टॉक बहुत बढ़ जाता है और आटोमेटिकली रेट कम होने लग जाते हैं लेकिन सागर बेचने को तो छोड़ो खाने के लिए तो फसल उगाना चाहिए था उगाना चाहिए सर लेकिन सरकारी बीज नकली होते हैं राशन की दुकानों पर धांदली होती रहती है और समय पर बारिश ही नहीं होती और करजा बढ़ जाता है और हाथ में आता है शून या फैक्टरी में काम का लालच देकर किसानों की जमीनों को मुआवजे का लालच देकर फैक्टरी वाले हडब लेते हैं और बाद में ना उन्हें मुआवजा मिलता है और ना फैक्टरी में काम और बाद में धीरे धीरे फैक्टरी की वेस्ट की वज़े से आस पास की उपजाओ जमीने भी हमेशा के लिए बंजर बन जाती है अब किसानों का सिस्टम पर से भरोसा उड़ गया है सर अल्टिमेटली उनके पास बचता है बस एक रास्ता आत्मात्या का मुझे एक बात समझ में नहीं आती बीज तो किसानों की दोरा ही होता है फिर उसे दुकान से क्यों खरिदते हैं किसान अन स्टेट का है पूरे देश का है बेचारे चावल उगाने वाले किसान ही भूखे पेट मर रहे हैं दिल में मची खल बली और मैं चला तेरी गरी यह सब छोड़िए तंखा कब दीजेगा आप में तंखा मांगता है आज तक किसको पैसे दीजे तुदे दुआ चाहिए थांक परी इस गाओं में तो बहार आ गई रहे रामपूर यही है ना रामपूर यही है लेकिन बस्ती में जाने के लिए कोई गाड़ी नहीं है तो फिर कैसे जाना है वहां खड़ा ना स्नेक साधू जाकर पुछो उससे हैं वह मेरी तरफी देख रही है अर उसने दुआरा प्र अरे मैं तो पूरा उपनियास लिख दो इस पर तू कट लिया से चला है पीचे हां चला हो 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 यह चांग साधू है यह स्लीज है नैना वेरी नाइस हाँ डू यू नो माइन नेम बस में तो आप ही की बात कर रहे हैं सबी पापियों को सिर्फ मेरा जिक्र करना थ अरे इतना क्लोज आने के बाद मैं रामपूर तो क्या राष्ट के किसी कोले में छोड़ दूआ बड़ा वन कंडिशन मेरी गाड़ी में बैटने तक के जिम्मेदारी मेरी है लेकिन उतरने के जिम्मेदारी आपकी होगी मैं कुछ संजी ने दीरे साब समझ में आ जाएगा कमान वाटारी वेडिग वर कम से थैंक्यू हागे जैट जा एक्स्क्यूज में ये लगेज हमारे बीच में डिस्टेंस बढ़ा रहा है ऐसे लगेज को कैरी करने के लिए मेरे पास एक आइटम है इसे इधर लाईए और इसे पगडा तीजी पर अच्छा तुझे चाहिए कीप दिस एंज्यू है स्नेक साहिए सिफ लगेज इठाने के लिए सुने के बुठी मैं खुद ही सोने के दिल वाला हूँ धीर दिर आप सब समझ जाएंगी चले यहागे आपका कहां और यहरा वो बावन अब उतर जाओं यही पर रोग दीजी यह काड़ी नहीं रुखने अर्यार अर्यार मुझे वही तो ठाओ थाओ थांगी तांक्यू सो मच मुझे ड्रॉप करने के लिए इट्सो के कभी ट्राइप नहीं पर देख नहीं पर दाना सारी एक्क्यूज मी अब आप वापस कब जाएंगी क्यों वो क्या है ना मैं आपको बाइक से ड्रॉप कर अपनी तो निकल पड़ी रहे हैं संडी तु सागर के पाफ जाकर अच्छा इस वक्त जिस इंसान की घर में आप रह रहे हैं उनके हमारे परिवार पर भी बहुत अहसान है तो मैंने सुचा कि मैं भी कुछ अहसान चुका दूँ यहां से तीन किलोमीटर की दूरी पर एक ग अब वो नहीं रहwegen बत् lado मैं इस पालेस के आप जीट वाली स्वीट में रह रही हूं वो क्या हो सोने को देखनी के लिए ड़त साथ मीं कव्फा है तो सोना काला हो गया है से तू कहां जा रहा है खाने के लिए प्लेट ऊप छमच की ज़रू होती मैं क्यूआँ के ए горark तु कल मुझे मिलने बुलाया था ना तो फिर आये क्यों नहीं डर गए क्या या कहीं तुम ऐसा तो नहीं लग रहा कि मेरे सामने तुम अपने प्यार को छिपाने ही पाओगे ऐसा कुछ नहीं है प्यार नहीं है या फिर अपने इगो को साडिस्फाय कर रहे हो वो बताने की बात कि महसूस करने की है और मैंने वो कर लिया है सो पता चल गया होगा ना हाँ चल गया आप से भी पता करूंगी और आपके मुह से भी बुलवाओंगी और तब तक यहीं रहूंगी आपके आसपास मन रहाती रहूंगी दादा यहां के लिए क्या कर रहे हो और क्या करूं बेटा हम जैसे किसानों को मरने तक भोजन देती है यह मिटी अब इस मिटी को मंत्री की नजर लग गई है बेटा भूख से मरना मन्जूर है बेटा लेकिन यह जगह चली गई तो हम अनार्थों की तरह मरेंगे उस मंत्री ने हमें बुलाया है वेटा क्यों रंग अपा सुना है कि तुम और गाओंवाले उस जमीन को छोड़ने को तयार नहीं हो उस जमीन के भरों से ही तो कितने परिवारों का पेट पल रहा है अगर यह जमीन भी हाथ से चली तो मुश्किल होगी मालिक उसी मुश्किल से निपटने के लिए तो तुम्हें पै आदमियों को मार मार कर वहां से भगाया था एई तुम कौन हो और इनसे तुम्हारा क्या संबंद है संबंद की कोई जुरूद नहीं बस इनकी मदद करने आया हूँ एक बात कहरा हूँ द्यान से सुनलो कलम पकड़ने वाले से अल नहीं चल सकता जरूरत ही तो पैन भी आता है और हल भी इतना असान सोच लिया है नहीं होगा नहीं होगा अगर यहीं सोच कर बैठोगे तो कुछ नहीं होगा अगर मन में रहे तो रास्ते निकलेंगे ऐसी ही सोच रखने वालों में से मैं हो तुम दर्ती के सुपुत्र के फॉल्वर हो अच्छी बात जो बोलत करेंगे तो बहुत समय लग जाएगा भाई कुछ भी हो सरकार तो अपने हाथ में है ना अब टाइम दे दीजे हम भी देख लेते हैं क्या करता है वह ठीक है कितना टाइम चाहिए तुम्हें चे महीने आट महीने एक साल है ठीक है दिया अब इतने समय में जो करना है करो सर अगर कुछ नहीं कर सके ना तो जिन किसानों को तुम यहाँ पर लेकर आयो ना उन सब को कुछ तकी मौत मारूंगा अब सही सही बोल कितना वक्त चाहिए जस्ट त्री मंस मैं एक बाद बोलू हूँ हम इस जमीन को आप खरीद कर किसानों को दान कर देंगे तो प्रॉब्लम सौल हो जाएगी ना दुनिया में कोई भी पैसेवाल ऐसा कर सकता है लेकिन मैं यहाँ आया हूँ लोगों की इंसानिया बाहर निकालने के लिए यूर राइट बॉस इक्सक्यूज में अभी आप जागर सोसफती हूँ ओके यहाँ का यह तेरा पती साहब अरे बाहर आरा ना वाहाँ किया खड़ा चल राल गली बैंक वाली साहब आया है नमस्ते साहब सुनो फसल उगाने के नाम पर तुमने मेरे बैंक से कर्द लिया था इस बात को दस साल हो गए अरे जानवरों का भी इमान होता है अपने पालने वालों को नहीं काटते तुम तो जानवरों से भी बत्तर हो देखो एक हफते का समय देता हूँ अगर सारा कर्द चुका दिया बताओं तुझे अब गोड़ा साब सब लोग देख रहे हैं हमारी कुस्त तो इजद रखी आपका दियावा पैसा कहीं हो जाएगा हम बहुत जल्दी देदें हैं तो है क्या तुम्हें तुम्हें एक हफते का टाइम दे रहा है लेकिन मैं तुम्हें तीन दिन का टाइम द नहीं तो तुम्हारा घर सामान खेट सब बैंक वाला ले जाएगा और मैं तुम्हारी बीवी को उठा कर ले जाओंगा मेरा पैसा चुका कर अपनी बीवी को छुड़ा कर ले जाना और ध्यान से सुन लो मेरा पूरा पैसा ब्याज के साथ चुकाना पड़ेगा तुम्हें तुम्हारे साथ रहना ही तुम्हारे साथ क्या मैं तो इस गाउं में मेरे हजारों साले पड़े हैं सर नमस्ते बैठिये बोलिए हम रामपूर से आये हैं सर अपनी जमीनों पर एक्रिकल्चर लोन चाहिए सर देखे उस गाउं के लोग पिछले दस सालों से लोन चुकाए बिना आत्मात्या कर रहे हैं आप जा सकते हैं हम आपकी जमीन पर लोन नहीं दे सकते तो फिर किस पर ल लोन चाहिए ऐसे पूछा है आपने एक्चुली लोन के ज़रुद इन्हें ज्यादा है है हमारे बैंकों से लोग करोडों का लोन लेकर भाग जाते हैं और आराम से जीते हैं उनको तो आप जैसे टच भी नहीं कर पाते और किसान एक मैने का इंस्टॉल्मेंट नहीं भरत उसके घर जाकर उसके इज़त उतार कर आत्मत्या करने पर मजबूर करते हैं यही हैं आपके रूल्स एक से बात करो अगर वो लोन नहीं चुकाएगा तो हम कुछ भी कर सकते हैं समझे नहर में पानी कब छोड़ेंगे आप लोग डैम में जब आएगा तब चोड़ेंगे अरे शहर में रोडस रहते हैं फिर भी पैसो की लालच में ट्राफिक जैम के नाम पर फ्लाइएवर्स के लिए अंडर पासिस के लिए ट्रंडर पास करवाते हैं वही अगर किसान पानी महंगे तो आसमान की और देखते हो आधि रात को दूसरे स्टेट के लिए पानी वो सब मुझसे क्यों पूछ रहे हो जाके सरकार से पूछो सही टाइम पर अगर बीज ना मिले तो किसानों को क्या होगा भगवान ही वाली क्या आपकी आखों में आसु एक आदमी से तो लड़ सकते हैं लेकिन पूरे सिस्टम से आप कल को नहीं मानते थे कहते थे जबसे आप कल में मानने लगे हैं आपके अंदर मुझे एक फायर दिखा है और आज उस फायर को यह आसु ठंडा कर रहे हैं आपने हार मान ली है या फिर कल नहीं है सोच रहे हैं देखिए भूखा रहने वाला सिर्फ खाना मांगता है जिसका पेट भरा हो वो सब मांगता है जो भीक नहीं मांगते हमें उनकी भी मदद करनी चाहिए जिसका जो हग है उसे मिलना ही चाहिए ऐसा आपके पिताजी कहते थे हाँ है विलफाइट एक बात बताओं तुम किसी का भी दिल जीट सकती हो सब्सक्राइब कर लिया और उनकी डेड बॉड़ी गॉड़ा अपने घर पर रखर बैठा हुआ है चलो चल के देखते हैं क्या गोड़ा साथ लाश पर अपना गुस्ता तो क्या मेरा पैसा फिर कौन चुकाएगा वो लोग तो चले गए पैसा कौन देगा मुझसे करजा लेकर अपने शौक पूरे किये मर गया तो मेरा करजा कौन चुकाएगा ओ तुम भी आ गए पूरे गाओं को भड़काने वाला मर दाया है इससे को मेरा करजा चुका दे अगर ये नहीं हुआ न तो इस बच्ची को मुझे सौप दो जब ये जवान होगी तब मैं इससे शादी करूँगा सीधे बात करता हूं तो धोका मत खा ले ना बाहर जो दिखता है और अंदर जो रहता है उनले भावत फर्क होता है में ढ़िः ले षुदे है झाल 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 पैसा पैसा करके कितने लोगों की मौत की वचे बन गए हो तुम में इंसानियत नहीं है क्या ये आखरी बार है इस गाओं में अपसे किसी की भी लाश देखी तो तु वो आखरी लाश देखेगा लाश को रखकर क्या करेंगे? दिन बीट रहा है अब जल्दी से कारे करम पूरा करो उसके बाद? बाद में क्या? इनका अनतिम संसकार करने के बाद किसी और की आत्मात्या का इंतिजार करना होगा और क्या कर सकते हैं? ये मौत इसके पीछे ये दर्द इनकी कीमत मिलनी चाहिए क्यों? मिलनी चाहिए न? अभी तक कितने किसान मरे हैं तुम्हें पता है क्या? मंडियावी में बानबे बेलगाओं में 74 अभीरी में 93 मैसुर में 62 हासना में 67 राइचुर में 96 विजयपुरा में 84 कोलारा में 90 वल्लारी में 113 चित्र दूर्गम में 69 सब मिला के हुए 978 बाकी के जिले में एक एक पकड़ो तो हजार की उपर रहेंगे उससे क्या होगा सरकार ने 323 केसिस को दुमान लिया और 228 केसिस रिजट कर दी गई 327 केसिस टड़ी के लिए रोक रखी है बस इतना ही मुआफ़ा मिलेगा तेखना कुछ नहीं होगा अब से होगा किसान जो खेती करता है वो सिटी तक पहुँचता है तो उसकी मौत की कीमत भी सिटी तक पहुँचनी चाहिए क्या यह हो सकता है गाउं में पैदा होकर गाउं में मरेगा तो ऐसे में कैसे मिलेगी किसान की मौत की कीमत लेकिन मिलनी चाहिए कर दो कर दो कर दो कर दो विजए विजए गड़ी रुको सुबस वह ये लोग क्या कर रहे हैं हुँँ हे इधर आओ ये लाश किसकी है किसान की तो गाओं में लेकि जाओ ना यहाँ पर क्यों लाएं समाधी बनाने के लिए यहाँ पर समाधी पागल हो गया तुम यहाँ समाधी क्यों नहीं बना सकते हैं और भी बनवाता हुए तेरी समाधी क्या का फ्रीडम पार्क में समाधी बना रहे हैं कौन से गाओं से आये हैं कितने लोग हैं रामपूर से किसान की समाधी बनाने यहाँ क्यों आये हैं बैंगलोरू बसाने के लिए टीपू समाधी मैसूर का शेर है इसलिए तो फिर किसान की क्यों नहीं इन लोगोंने क्या किया आखेर आप खाते क्या हैं आन्ने खाते हैं तो किसान वही देता है ब्रेटिश आने के बाद लड़ाई हुई आशा आने के बाद प्यार भी हुआ और जब दिमाग चला तो देश बढ़ा हमारे देश में किसान पहले से था पहले से है और हमेशा ही रहेगा इसलिए उसकी समाधी बढ़नी ही चाहिए नलगुंडा और नलगुंडा में तो है ना सर बैंगलोर में विधान सभा है तो फिर हर जिले में मिनी विधान की क्या जुरूत है नलगुंडा नलगुंडा वालों को हैट्स ओफ है आर यू दू अल दिस फॉर फॉप्रिसिटी डू यू थिंक सो फॉर दू पीबल बाई दू पीबल पैदा हुआ तब से मांग ही रहा है कभी कुछ देना भी सीखो अरे नास्ता रेडी हुआ गया आज उदर बस भी नहीं जाएगी आफिस पैदा ली जाना होगा आ रहा हूँ इन किसानों को और दूसरा कोई काम नहीं है फ्रीडम पार्क में धरना देकर बैठे हैं याँ ट्राफिक जाम हो गया है मैं जानता हूँ आपका केस साले 12 बजे है अरे भाई माली में नेगर चलोगी क्या नहीं भाई मैं उधर नहीं जाओगा फ्रीडम पार्क में बहुत लफला चल रहा है वहाँ फ्रीडम पार्क में क्या लापड़ा चल रहा है पता नहीं सर वो कुछ समाधिय बगर की बात कर रहा है सथ देखो बाद में लॉइन ओडर की प्राब्लम होगी तो मुश्किल होगी अपनी बात रखने के लिए आपने इतनी बड़ी स्ट्राइक की है लेकिन अभी तक आप से कोई मिलने नहीं आया मैंने अब तक किसी को बुलाया नहीं इन फैक्ट हमारी कोई डिमांड भी नहीं है मेरे सभी किसान भाईयों को मेरा एक निवेदन है यहाँ जो मरे हैं इनसे आपको कोई रिष्टा तो नहीं है लेकिन येक इंसान है स्पेशली किसान आपके दिल में इनके लिए जरा सी भी दया है तो आप हे की तरह इन करीब किसानों के लिए आप एक काम कर सकते हैं, इंसानियत के नाते, हाज चोड़ता हूँ, एक मुठी मिट्टी ला कर दीजिए, इनकी समाथी के लिए इतना वक्त हो गया है, लेकिन अभी तक कोई नहीं आया है, क्या किसान मिट्टी लेकर आएंगे? इनकी रिक्वेस्ट पर क्या किसान मिट्टी लेकर आएंगे? एई, वाट्स हैपनिंग? कर दो एई, वाट्स है वाट्साय कर आखिर इनकी रिक्वेस्ट का जबाब आही गया, बहुत सारे गाहों से किसान मिट्टी लेकर आहे हैं अगर पहले ही कोई सरकार की तरफ से वहाँ जाकर उनसे मिल लेता तो ये सिच्वेशन कंट्रोल की जा सकती थी सार जो भी आता है गवर्मेंट को पकड़ के हीरो बनना चाहता है तो हम क्या कर सकते हैं अब क्या करना है बोलिए वार्न देम, if they don't listen to you, clear them वो किसान लोग है सर, सरकार उनी से चलती है गोवर्मेंट हमारी है तो आपको क्या तकलिफ है जस्ट लिसन टो माई और और अड़र और डू इट अकॉर्डिंगली जू से सर शिवराष की रिक्वेस्ट पर बहुत सारे किसान फ्रीडम पार्ग पर मिठ्टी लेकर पहुच गए है एए बेचाड़ा स्टॉप इट, अगर तुमारी कोई भी डिमांड है तो सरकार से बात करो हमारी डिमांड कुछ पी नहीं है बस फैसला है प्लीज मेरी बास सुनिये, रोग जाओ चार्ज अध्यार, सरुप झार्ग ईट रख अध्यार कि इंस्पेक्टर कहा है वो बेब को ब्लॉब से यो से सर आईए बैठी बैठी है क्रांदिकारी बार चलो साब बुला रहे हैं तीन महिने का टाइम लेकर तुम कुछ करके दिखाने वाले थे आप किसानों की लाश के उपर लड़ाई लड़ रहे हो हैं बहात बड़े हीरो बन गए हो चुप चाप से पीछे हड़ जा मैं किसानों का काम पूरा होने के बाद ही जाओगा मिट्टी का एहसान चुकाने के ब एड़ी कर दूंगा शबाश पहले मुझे यहां लेकिया आया मुझे पर हाथ उठाया फिर भी मैं चुप रहा क्योंकि मैं खाकी की इज़त करता हूं कानुन पर भरोस आये मुझे अगर उसके खिलाफ तुने कुछ काम किया ना तु धमकी दे रहा है क्या यहां से बाहर न मेरी खाबर लेने के लिए हैं तेरे जैसे यहां कितुने भी आ जाये मेरा कुछ नहीं बिगार सकते हैं तुने देख लीना मेरी पावर कितनी है सर बाहर लोग आके जमा हो गए कौन हो तुम लोग क्या चाहिए तुम लोगों को शिवसर को छोड़ो उसे नहीं छोड़ा जाएगा देखो उसने लफड़ा शुरू किया था अपने किया है उसे छोड़ने में ही बलाई है नहीं छोड़ा तो मैं सुसाइट करूँगा उसके बाद मैं मैं भी हम भी हम भी उसके बाद मैं भी हम बनने के लिए तयार है यह धंकी दे रहे सोच लीजिए सर, मंत्री बनने के बाद आप सब कुछ भूल गए है लेकिन शिर्ट सर हमारे लिए अपनी जान पर खेल रहे है मौत का क्या ठीका ना है वो कभी भी हमें लपेट सकती है अगर आज हम इसके लिए मरें तो हमारी मौत के कीमत होगी चोड़ो उसे चोड़ो उसे चोड़ो उसे हम मरने के लिए तयार है इसला रास्ता नहीं है सर जर अच्छे से सोच जीए मीडिया वाले आगए तो बहुत बड़ी निउस बन जाएगी चीक है तो ते बाहर निकालो ना चोड़ो उसे क्या कहा था तुम्हेरो कहा था हीरो यू मैं तुम्हारी तरह हीरोईजम को पांट साल में एक बार रिनियू करने की आदत नहीं है मुझ में राज शिवराज शिव है तो भक्ति है राज है तो शक्ति है इन दोनों का सामना करने के लिए अंदर ताकत होनी चाहिए देखो जी जो आता है उसे आश्रे देकर खाना खिलाना और देख भाल करना उस धर्ति के सपूत्ते हमें यही सिखाया था हम सब मेहनत कर रहे हैं तुम्हारी नियत भी बिल्कुल नेक है पर कोई फाइदा नहीं हो रहा है यह हमारा नसीब है कोई भी इसे बदल नहीं दिया है जो जिन्दगी बची है अपने माबाप के साथ भी तो है बेटा मा का नाम पता है कि चेहरा याद नहीं पिता का नाम पता है चेहरा पता है लेकिन अब वो हम आपने पिता का नाम रोशन करो आपने हमारे लिए बहुत कुछ किया सर लेकिन यहां का सिस्टम है इतना सब होने के बाद भी हम यहां रहेंगे क्या बास इन लोगों ने क्या कहा पिता का नाम रोशन करने के लिए ही ना अब हम यहीं रहना है अगर हमारी जान चली गई तो किसानों का भरोशा गया तो जिन्दगी में पैसो की ही जरोथ है अपने को इन लोगों ने क्या कहा जिन्दगी और मौत के बीच जिन्दगी नहीं लिखी है वह हम लिखेंगे मतलब भग्वान बनोगे इन्सान बनना है लोगों के दिलों को जीतना है Fon लाओ हाई शिवा अंकल मुझे थोड़े पैसे चाहिए थे कितने चाहिए बेटा मेरे अकाउन में कितने होंगे बहुत सारे है सारे चाहिए आपने कहा था कि पैसों से कुछ नहीं होगा बॉस लेकिन सरकारी जगों पे देख रहे हैं आप मैं भी ऐसे ही सोचता था लेकिन अब उसकी जरुवत है अचानक पूरे राज्यों में अनाच की कमी राज्य के सभी जिलों में आरिंसी याड सबजी मंडी सब बन पड़े हैं सब हाली हो गए हैं बहुत कम दुकानों में स्टॉक होने की वज़र से भाव बढ़ा कर सावान बेचा जा रहा है इसकी आखिर वजह क्या है उसका अभी तक पता नहीं चला है अगर ऐसा ही हाल रहा तो कूली, मजदूर, रोड पर आ जाएंगे चलिए देखते हैं इस बारे में लोगों की क्या सोचे हैं यहीं पेंतेजार कर रहा हूं इन किसानों को क्या हो गया, पता ही नी चल पा रहा है हमारे पास न तो खाना है न जेब में पैसा है हम तो गाउँ छोड़कर चलिए आए हैं यहां मरनी के लिए शहर में अनाज के भाव बढ़ने से लोग परेशान हो गए हैं सर, तीन दिनों से भूखे हैं सर, पानी पीपी के दिन काट रहे हैं राशन भी नहीं है, खाना भी नहीं है, जो भी भूखा आता है उससे कोल्डिंक और पानी हम अपने रेड से ही बेच रहे हैं नाश्ता तयार है क्या? हाफते भर से कोई सबजी तरकारी न समया है, तो पराशन को लें परेशार मुझे के खाना मांग़ आए ओस्पिटल में कभी ग्रिटिकल है तो सब भुत तक्लीफ में हैं स्पेशली ओल्ड और एज़ पीपल चिल्ड्रोन इन ओल परेग्नेट वीमिन हमारे पास थोड़ा ग्लुकों से उससे मैनेज कर रहें लेकिन कब तक मैं सरकार से यही गुजारिश करना चाहता हूं कि आप हम जनता के कष्ट को समझेए अनाज दीजिए उन्हें बचाईए और इस मुसिवत को खतम कीजिए अनाज के लिए लड़ाईयां दाने दाने के लिए महताज जनता यार अचानक ऐसे हो गया इसके वजह क्या हो सकती है हमारे सारे मंत्री क्या कर रहे हैं अचानक अनाज का भाव इतना बढ़ने की आखिर वजह क्या है हमें गाउं से मिल हुई एक इंफार्मेशन के मुताबिक एक छोटी सी जमीन के लिए जगला शुरूआ था उस गाउं के गोड़ा की वज़े से एक फैमिली ने आत्मत्या कर ली है उन लाशों के लेकर बैंगलूर में समाधी बनाने के लिए सभी किसान एक साथ हो गए है मगर सरकार ने किसानों पर लाटी चार्ज कर दिया और इन सब के पीछे वो ही व्यक्ति हो सकता जिसने धरना प्रदर्शन किया था अभी अभी हमें पता चला है कि 20 दिन पहले फ्रीडम पार्क में जिसने किसानों के साथ मिलकर प्रदर्शन शुरू किया था इसके पीछे उसी का हाथ है जिसका नाम है शिवराज क्या चल रहा है आपके राज में कुछ भी तु नहीं सर क्या है आकिर उस लड़के की समस्या सहब जी आप उसकी बिलकुल चिंदा मत किज़े किसी को कुछ नहीं होना चाहिए कैसे भी हो इस समस्या का समाधान करिए अरे ये कौन शिवराज है इसे कोई काम धंदा नहीं है क्या सरकार भी आलसी है इसकी वज़े से हमें भूखा रहना पड़ रहा है अनाच के कमी की वज़े से जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है उसकी वज़े है किसानों का हीरो जनता का विलन शिवराज कल वो हमारे साथ होंगे लाइफ टेली कास्ट में सवाल आप पुछेंगे वो जवाब देंगे विलन हीरो बनेगा या हीरो विलन बनेगा देखते हैं उनका मकसद क्या है देखिए सेम साब हमें अपने जिले में कोई फैक्टरी नहीं चाहिए फंड नहीं चाहिए बस खाना चाहिए सब को अगर खाना नहीं दोगी तो वो वोट नहीं देगे राजनेता की जगह एक किसान बन जाता तो एक टाइम का खाना तो मिलता ना सर आपकी फीस ये आपका पैसा किसको चाहिए मेरे पास भी पैसे रखे है तुम ले लो ये चलो न अरे यहां खाए इतने दिन हो गए और तुझे इसकी पड़िया है क्या बात एंकल जी टाइलट तो बहुत साफ है यूज नहीं होगा तो साफ ही रहेगा न चल जनता को परिशान करके किसानों के साथ खड़ा रहने वाला वो व्यक्ति कौन है पैदा हुआ भारत में और बड़ा हुआ विदेश में आते ही किसानों को सपोर्ट करने का आखिर कारण क्या है चलिए उन्ही से पूछते हैं हमारे स्टूडियो में है शिवराज सर नमस्ते नमस्ते सभी को नमस्ते सबसे पहले तो मैं बच्चों से बड़े लोगों से औरतों से माफी मांगना चाहता हूं अब ही कॉलर्स रेडी हैं हेलो शिवराजी है उनसे बात कीजिए हांब बोलिये दियाननजी सर क्या आपको ये सब सही लग रहा है हूं मुझे तो सही लग रहा है आपको गलत लग रहा है चलो बात करते हैं बताई ये अप क्या करते हैं Contractor, interior designer, real estate, architect, beginner, teacher, dentist, businessman, lawyer, good. इन सब के लिए क्या होने चाहिए? दिवाग, talent, education, fine. ये सब कैसे मिलता है? Practice, yoga, ध्यान, practice and hard work, great. इस सब कहां से मिलता है? शक्ति, ताकत, trend, कौन सी strength? Physically, mentally, या फिर morally? Physically, mentally, physically, mentally, both. और ये मिलती कहां से है? खाने से, of course, food. खाना, खाना, वो देता कौन है? किसान, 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 farmer, of course, farmer. अरे आप, अभी तक मुझे scientist बनना है, doctor बनना है, engineer बनना है, ऐसा कह रहे थे. लेकिन किसी एक ने भी कहा, कि मैं किसान बनना चाहता हूँ. ओके छोड़ दो, अटलिस्ट, एक दिन भी कभी किसानों के बरे में सूचा है तुम लोगोंने? या फिर किसानों को क्या तकलीफ है, ये जाने की कोशिश की है? नहीं? एक बात समझ लो, जो खाना हमें मिलता है, वो कंप्यूटर से या एंजिनियरिंग से नहीं मिलता है, बलकि वो हमें मिलता है किसान की महनत से. आपके भले के लिए ही वो इतनी मेहनत करता है वो अपना पूरा अनाज देश में बांट देता है उसके लिए पैसे लेते हैं मगर मौच करने के लिए नहीं बलकि अगले साल फिर से अनाज हुआ कर आप लोगों को देश सके अगर हमारे देश में ऐसा ही होता रहा तो आने वाले वक्त में एक निमाला खाने के लिए लोग आपस में लड़ने लगेंगे ग्यारा लोग क्रिकेट खेलते हैं तो देखने लाखों लोग आते हैं करोडो रुपे खर्च होते हैं लेकिन बेचारे किसान की प्रॉब्लम क्या है ये जानने पर कोई एक भी आता है नहीं आता आज गली में जो बेचारे सबजी बेचते हैं उनसे हम तोल भाव करके कीमत कम करा लेते हैं अगर हिम्मत है तो पीज़ा, बर्गर, स्टार होटल में तोल भाव करके दिखाओ ना अब शमा करना ये किसी के विरोध में या दिवेश की लड़ाई नहीं है सबसे हज जोड़कर यही कह रहा हूँ आप लोग जो काम करते हैं उसमें आपको जो इज़त और सम्मान मिलता है वही इज़त और सम्मान किसानों को भी मिलना चाहिए यही मेरा उद्श है अभी इतना पूलने के बाद अगर मेरी कोई गलती नजर आती है तो ख्शमा करना किसी भी पनिश्मेंट के लिए मैं तयार हूँ यह लड़ाई अब खत्म होगी या आगे बढ़ेगी सरकार इस समस्या पर क्या चवाब देगी इंतिजार कीजे नमस्कार नमस्ते हम सब यहाँ प्रॉब्लेम को सॉल्व करने के लिए आए हैं सुनो तमिल लाट के सीम को फोन लगाओ ओके सर हाँ सीम सर बोलिए यू शुड बी अवेर फूड सिक्रिटी ना इस क्राइसिस से निपटने में क्या आप हमारी मदद कर पाएंगे सॉरी सर वी हैड डिसकूशन विताव फार्मस पूरा सिच्वेशन मैंने टीवी बे देखा है सर मैं कुछ नहीं कर सकता हम भी उसका सपोर्ट करते हैं वो हमारे लिए लड़ रहा है हमारा सपोर्ट करने वाला सिर्फ वो है वो ही किसानों का दर्व समझ सकता है हम उसके साथ ख़़े रहेंगे आंदर प्रदेश के स्यम को फीन लगो हलो भग्वान आयाक करनाट Cisco के लिए लड़ रहे हैं देश में रहने रहने वाले किसान भाइत हम सब को उसे सपोर्ट करन चाहिए केरल फोन लगओ ऑप अबीम है किसानों की तक्लीप एक दाइस है करनाटक में किसानों के भलाय के लिए एक शेर पाइदा हुआ है और पूरे हिंदुस्तान के किसान सब एक है और शेर के साथ है हम तो कभी किसान नहीं बन सकते पर किसानों का सपोर्ट करने projections को सपोर्ट कर सकते है या, इस वीडियो को फेस्बूक पे अप्लोड करेंगे, यूटूब में अप्लोड कर देंगे, अकाउंट के दकिंग से लिखूंगा, करो, के दकिंग का मतलब, के दकिंग मतलब, किसान दकिंग, अफिसर्स, हमारे स्टेट में फूड प्रोडिक्ट्स की शौटेज हो गई है, और इसके लिए राजनिताओं को ही जवाब देना पड़ेगा, खलती वो कर रहे हैं, और भली का बकरा हम लोग बन रहे हैं, चाहे कुछ भी हो जाए, हम इसमें इंटरफेर नहीं करेंगे, मुझे माव करना, मेरी वज़े से बहुतों को तकलीफ होई है, बहुत जल्दी इसका कोई रास्ता दिखा दो यहां से निकल जाओ वरना, होम मिनिस्टर ने भेजाए क्या, पहचान लिया न, एक बात बोलू तुझे, बड़े बड़ों की यहां दाल नहीं गली, तू क्या चीज है, वो तो ठीक है, भगाता है खादी, करवाता है नेता, बचाता है खाकी, मतलब, यह सारी चार्ल जो है, वो सीम की है, लेकिन एक कामन मैन, और वो भी एक किसान, अगर तू ऐसे ही किसान किसान करता रहाना, तो तेरी समादी यही बना दूगा, लुतियों मतलब, फिटेश थार्ल, अगर झिलिए, अौकर यहीए, यहीए, थार्ल, यहीए। झाल, झाल, झाल झाल, झाल, वार् ठाहिए और वेख यहीए, फिली आ प्टेख पाल आ रिंग कि Карqiष कर दो कि अब तक मारा की नहीं वहां सब गाउवाले आगा भाई हम उसे नहीं बार पाएंगा वाले सुरी हलो यह जो किसानों का चल रहा है ना आपके राज्य में यह मुझे ठीक नहीं लग रहा हा देखिए कुछ तो कीजिए वरना यह देश भर में फैल जाएगा आरुन वरन इसनल पराबलम आएंडरस्टेंड सर अरुनायक सर रामपूर जाकर शिव को यहां पर बुलाओ ओके त नमस्ते मैं अरुन आयर बुलिया सर मैं क्या कर सकता हूं सेमसर आपको शहर बुलारे सर मैं कही नहीं आओंगा बात कर ले ताम सर, वो शहर नहीं आना चाहते ठीक है, उनके हाथ में फोन दो सर, सीम सर आपसे बात करना चाहते है नमस्ते सर क्या आप तुम सिटी में नहीं आओगे सॉरी सर, जब भी किसान सिटी में आता है तो उस पर लठी चार्ज करके, गोली बारी करके उसका आपमान किया जाता है मतलब, तो तुम्हारे हिसाब से सरकार को तुम्हारे पास जाना चाहिए समस्या जब हमारी थी तब हम लोग आपके पास आये थे अब समस्या आपकी है तो अब आपको हमारे पास आना चाहिए सर, सिर्फ आप अकेले ही नहीं आप, आपके कैबिनेट मिनिस्टर्स, सभी को, सभी को आना होगा अखिर में सरकार को जुकना पड़ा अनाच की समस्या को दूर करने के लिए सरकार रामफूर गई है किसानों के आगे सर जुकाने वाली सरकार अब देखते हैं, शिवराज की सरकार से क्या डिमांड है नमस्ते सर नमस्ते, क्यों कर रहे हो यह सब्तों? तुमने जो कुछ भी किया है, उससे कितने करोड का नुकसान हुआ जानते हो शहर के लोगों को भोजन नहीं मिल रहा है थोड़ी से भी इंसानियत नहीं है तुम में? ऐसा है तो किसान इंसान नहीं है? उन्हें कोई तकलीफ नहीं होती? है! आखिर तुम चाहते क्या हो? सर, आपकी नजरों में किसान का क्या मतलब है? सबके जैसा वो जो जानते हैं वही करते हैं क्या मतलब? मतलब मटका बनाने वाला कुमार, लोहे का समान बनाने वाला लोहार, कपड़ा धोने वाला धोबी, जूता सिलने वाला मोची, उसी तरह खेती करने वाला किसान मटके की मिठी किसानों की जिंदगी है किसानों का आउजार किसानों की मुख्य चीज है कपडे किसानों नहीं पैदा की है मतलब इन सब में मुख्य तो किसान ही हुआ ना हाँ समझ गए आप डिमांड बताओ मौसम के अनुसार किसान खेती करता है इसलिए बीच में रहने वाले रेट नहीं फिक्स करेंगे क्या फर्क पड़ता है रेट ही चाहिए न ऐसा है तो हमारे पहनने के कपड़े घूमने वाली कार हमारी घड़ियां इन सब के भी तो रेट फिक्स करो न चलो जाने दो आपकी पगार भी तो आप मीटिंग करके डिसाइड करते हो न आपको जो जनता चुनती है उनसे क्यों नहीं पूछते आज के बाद अनाज का जो भाव तय करेगा वो होगा किसान पैदा बार जादा हुई तो कीमत कौन तय करेगा अभी से हर जीले में अलग-अलग खेती होगी चावल, गेहु, दाल, रुई, कपड़े, रेशम क्या उगाना है इस बात का निर्णय किसान करेगा और उनको किस भाव में बेचना है ये भी किसान ही तै करेगा इसलिए पानी की सारी व्यवस्था क्रिशी मंत्री को ही अरेंज करनी है नहर का पानी साफ करना और उसे खेतों तक पहुँचाना और सारे गाउं में उसकी व्यवस्था करना P.W.D. मिनिस्टर का काम होना चाहिए वो सब हम लोग क्यों करें जी M.L.A. है ना वो करने के लिए देखिए जीला पंचायद गाउं की पंचायद तालू का पंचायद में पानी नहीं मिलता है सब को पानी देना होगा सब्च्च भारत का मतलब टॉलेट बांद कर क्लीन करके जाडू मारना नहीं होता साथ में ये भी करना होगा जैसे की खेट की फसल जीला मारकेट तक पहुँचाने की जिम्मेदारी सरकारी सचीव जी आपकी है अपकी है अपकी है सैलरी भी ज्यादा होगी इन में से किसी ने एक परसंट भी किसानों को दिया है क्या देखो ये फाइनेंस डिपार्टमेंट इस तो मैं तुम्हारे सामने है खुद ही डिसाड कर लो सीएम सहाब फाइनस डिपार्टमेंट आपके साथ है आप डिसाड तो कर लो और आज के बाद बीजों को किसान ही बचा कर रखेंगे आज से तीन साल तक खाद और दवा सप्लाई करने वाली सारी की सारी दुकाने पंद अभी से कुछ भी होने दो जैवी खेती होगी और गैनिक बड़ी बड़ी कंपनियां हमसे जुड़ी हुई है तो उनका क्या करेंगे क्या होगा पता हुए पैदा की हुई फसल गवर्मेंट को दिनिया ऐसा एग्रिमेंट है क्या नहीं है ना सोच लो अभी से भूका मरने वाला किसान नहीं होगा हाँ हाँ सोच लेंगे सेज स्पेशल इकानोमिक जोन मल्टिनाशनल कंपनी फैक्टरी और भी बहुत कुछ ग्रीन बेल्ट मतलब पहाड़ों के पास रहने वाली जमीनों पर कोई कभजा नहीं करेगा चाहो तो खराब लेंड दे दो ना वो लोग नहीं माने तो फ्री में दे रहे हो नहीं माने तो छोड़ दो नौजवानों के लिए क्या काम? क्रिशी को इंडस्टी की नाम से अनौन्स करो कितनी फॉरेंग कंट्री ने किया है इसके लिए किसानों के बेटों को मानना होगा इस काम के लिए किसानों की इज़ट करो सब कुछ ठीक हो जाएगा तो क्या हम किसानों को भगवान मानकर उनकी पूजा करें? तो गलत क्या है? किसान देश की रीड है इस प्रकृति को भगवान मान कर पूजा करने वाला देश है हमारा, इसलिए तो सूर्य नमस्कार करते हैं, भूमी पूजा करते हैं, पहली बारिश गिरते ही हलकी पूजा करते हैं, ऐसे पूजा करने वाले किसानों को भगवान मानना गलत बात है, और कुछ नहीं है न, है न लोन देने वाली बैंक्स, किसानों की इज़त की धशिया ना उड़ा है, 24 आवर्स पावर रहनी चाहिए, और उसमें भी 12 घंटे डबल फेज, वो भी डे टाइम में, दिया है न, MNC कंपनी को पावर दिया है न, तो दे दो, लैंड फ्री, टैक्स फ्री, किसानों को दे दो, पहले गरीबों पर दबाओ कम करो, उन बेचारों को, एक रुपे में एक किलो चावल, ये भागिया वो भागिया कहकर, किसानों के साथ धोका करने से पहले रोको, 60 रुपे तक का चावल खाने के लिए, किसानों का स्वाभी मान बढ़ाओ, और कुछ भ किसानों का भी एक दिन होना चाहिए, यही हमारी समस्या, बोलिए, कब इन सब को सॉल्फ करेंगे, हम इसे कैबिनेट में रखेंगे, उस पे चर्चा करने के बाद ही बताएंगे, कितने दिन चाहिए आपको, सेशन बुलाई जाएगी, फिर दोनों हाउस में बादचित होन कितने दिन चाहिए, तक्रिबंद दो महिने, तब तक आप भूके ही रहेंगे, यह यह तो तुम ब्लैक मेल कर रहे हो, देखो बिल पास होने के बाद ही होगा, योर राइट, जब एलेक्शन नस्दीक होते हैं, तो जो भी समस्या होती है, उसे आदे घंटे में पास कर देत हो, लेट नाइट भी सेशन चलाते हो, किसानों के लिए किसानों के बीच में ही रह कर फैसला होना चाहिए, क्या बात कही है, बिल्कुल सही कह रहे है, शाओं तुदा ही है, साइलेंस, साइलेंस, ठेक है, वीवर डिसकस, अब सभी मंत्री गण मुख्य मंत्री जी के साथ चर्चा करेंगे, अब हमें ये देखना है कि किसानों की 12 डिमांड का उनके पास क्या चवाब है राजी की कोने कोने से किसानों के लिए आमा उखती जा रही है, विद्यार्थी अलग अलग गैंक्स बनाकर शिवराज को फुल सपोर्ट कर रहे हैं इनके इनके विद्गा न बना कर देंगें एक फाइल कर देंगें इस आगीन ओपला किसानों पहले खो दिया था उनके बात किसानों का कोई मार्ग दर्शक नहीं था ऐसे हालात में किसानों का मार्ग दर्शक बनकर उनका ही बेटा आया है सब्सक्राइब है इसके है का बोला है एलो इसके पक्की इंफॉर्मेशन है सर शेवराज दर्थी के सपूद के बेटे है सर्थी के सपूद क्या बेटा है किसानों के भगवान का बेटा सर्सर किसानों की समस्य सुनकर उनके बीच में आकर उन्हें सौल्व करने वाल lumière पहले सी हमें सर्श शिवराज़ी के बारे में क्या कहेंगे? देखिये इन्होंने अपने स्वार्थ के लिए कोई भी डीबांन नहींहीं किये इन्होंने जो कुछ कहा है सब किसानों के हित में ही कहा है किसानों के लिए इतना सोचने वाला व्यक्ति मैं पहली बार देख रहा हूँ किसानों को क्या तकलीफ है, उनके परिवार को क्या-क्या तकलीफ हैं उठानी पड़ती है ये समझाने का काम किया है इन्होंने सरकार को इसलिए इनकी जो भी डिवान ने वो हमें स्विकार है और हमने दस्तक्त भी कर दिया नमस्ते आपको देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है आपके पिता में जो गुन थे उनका किसानों के लड़ना आंदोलन करना उनके लिए खड़े रहना ये सारे आदर्श आपमें दिखाई दे रहे हैं ये जनता आपमें आपके पिता की छवी देख रही है सही मायने में आप अपने पिता के सही उत्तराधिकारी है कर दो दो में आपमें आप तुमा के लिए उत्तराधिकारी है ये उत्तराइब झापमें आपके विए रहना चलो बेटा, बाहर इतने सारे लोग तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं ये सबाब ही की वज़े से मैंने तो वो किताब तुम्हें पढ़ने को दी थी लेकिन तुमने खुद को ही वो किताब बना दिया वो किताब बनने चितना मैं बढ़ा आद में नहीं हो उस किताब का एक पन्ना बन जाओं तो बस है डॉक्टर ने मुझे सब कुछ बता दिया है क्यों बेटा तुमने ये बात मुझसे आगर क्यों चुपाई मोलो शिवा उस दिन एक्सिडेंट हुआ था न तो आस्पिडल जाने के बाद ब्लड टेस्ट में मुझे कैंसर है ये पता चला वो भी फाइनल स्टेज बे हम सोचते कुछ अलग है और होता कुछ अलग है तुम्हारे पिताजी तुम्हारा हाथ मेरे हाथ में देकर मुझसे दूर चले गए बेटा और अब तुम अपना हाथ मुझसे छुडाकर जनता है ना तुम्हारे पिता जी भी जनता के बीच से ही उपर उठे और फिर जनता के दिल में बस गए जनता उनके पीछे भगवान मान कर चलती रही और एक दिन बिना बताए सब को छोड़ कर चलेगो अब मुझसे सहन नहीं होता शिवा यह दार मुझसे सहन नहीं होगा शिवा इतने सालों आपके साथ था आखरी दिनों में आप मुझे अपने साथ क्यों नहीं रखना चाहते मुझे क्यों फॉरून बेजना चाहते हैं आप संडी यह तुझे सूट नहीं करता तुझे हमेशा होस्ते ही रहना है प्लीज मेरी अब तुम भी बच्चों की तरह रोना में शुरू करना मैं सब जानती हूं हैं अब जस दिन जा रहे थे उस दिन मेरी फ्रेंड ने आपको हॉस्पिटल में देखा और तब ही हमें सब पता चल गया था और उसी वक्त में डिसाइट कर लिया था कि मैं हमेशा आपके साथ रहूंगी आप जो करेंगे उसमें आपका साथ दोंगी थैंक यू देखा मैं कल नहीं कल नहीं कहता था उस भगवान ने मेरी जिंदगी से ही कल निकाल दिया मगर तुम्हारे लिए कल है डोन मिसें हेलो शिव पाकाई वाश दोक्टर है डोक्टर मनक्क करें किया हैं कि सब sell किया है तुम रिक्विस्ट कर रहा है। तुम देने वाले हो मांगने वाली नहीं घ्लत फ्लत नाइस मगर भगवान से तुम आइंक कर। After all, I'm a doctor, बेटा इसलिए तो भगवान बोल रहा हूँ ठीक है, बोलो मैं अपनी जिंदे की जानता हूँ एक देवता का बेटा कहां से आया और क्या किया अभी वो बहुत तकलीफ में है इस बात को चानने के बाद वो बहुत तुक्य हो जाएंगे उनका दर देखानी चाहेगा मैं चाहतों कि वो बहुत खुश रहे हैं मुझे दो उनके खुशी चाहिए इसलिए शिवू फ़र्दर ट्रीट्मेंट के लिए वापस अब्रोट जा रहा है ऐसा बोलतीजिए मानेंगे क्या भगवान बोलेंगे तो मानेंगे नहीं क्या जैसा तुम्हारा नाम है तुम काम भी वैसा ही कर रहे हो यू आर बॉन फार दो पीपल शान्त हो जाएए शान्त हो जाएए हमारी धर्टी का सोना कैसा है आपके सोने को कुछ नहीं हुआ है आप जैसे करोणों लोगों का आशिरवाद उसके साथ है वो ठीक हो जाएगा एक छोटे से चेकप के लिए वो विदेश जा रहे हैं बहुत जल्दी वापस आ जाएँगे और वापस आने के बाद वो हमेशा आपके साथ रहेगा आपके दिलों में रहेगा बिल्कुल चिंता मत कीजे धर्ती के सोने की साहब हम उन्हें देखना चाहते हैं जी